तो आप सभी को पता है कि हमारे एग्ज़ाम्स बहुत नज़दीक हैं और एग्ज़ाम्स हमारे स्टार्ट होने वाले हैं। तो आप सभी लोग, मैंने आपसे पहले ही बताया कि आप अगर ST लेना चाहें तो आप परीक्षा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पे ST purchase कर सकते हैं। वहाँ पे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आप हमारा ये जो कोड है जो लिखा हुआ है मैथ्स BT, इसका यूज करेंगे तो आपको वहाँ पे 40% का डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आपकी 250 की ST होगी तो उससे 40% का डिस्काउंट आपको मिल सकता है। और ST भी वहाँ पे बेटर है, आप जाकर उनको देख सकते हैं। और ऑलरेडी यहाँ पे कई ST जो है वो आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, मॉक टेस्ट होते रहते हैं, तो वो भी वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने वीडियो को देखते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अंकित। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे airforce, navy, AA, SSR के लिए जो MODEL PAPER की सीरीज हम लोगों ने स्टार्ट की थी। सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे 2000 प्लस क्वेश्चन की सीरीज़ देखी थी, जिससे मैंने आपको 49 पार्ट प्रोवाइड किए थे। इसके बाद मैंने वहाँ से, क्योंकि AIRFORCE का एग्ज़ाम नज़दीक था तो उसके एग्ज़ाम्स को देखते हुए मैंने यहाँ पे MODEL PAPER की सीरीज स्टार्ट की थी। क्योंकि एग्ज़ाम्स में अभी हमारे पास टाइम काफ़ी है और हम लगातार MODEL PAPER आपके सामने लेकर आ रहे हैं। ये हमारा MODEL PAPER नंबर 23 है जो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं और इसमें हम लोग देखेंगे आज आपके फिर से नेक्स्ट 10 क्वेश्चंस। और ये 10 क्वेश्चंस हमने प्रीवियस ईयर अपने जो पेपर्स हैं उनसे लिए हुए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आने वाले एग्जाम्स के लिए। लेकिन इससे पहले मैं बता दूं कि वो लोग जो भी हमसे लगातार जुड़े रहते हैं, तो मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी पर डेली मैं लास्ट 7 डेज से क्लासेस ले रहा हूं और ये क्लासेस हमारी रात में 8 बजे से स्टार्ट होती है और ये 9:30 बजे तक चलती है। लगभग 1.5 घंटे की क्लास मैं लेता हूं, जिसमें मैं आपको 25 क्वेश्चंस डेली के डेली बता रहा हूं। मैंने 7 लेक्चर्स इसके प्रोवाइड कर दिए हैं। आज यानी कि बात करें तो आज 3 अप्रैल को मैं आपको इसका तीसरा लेक्चर लेने जा रहा हूँ, सॉरी 8th lecture लेने जा रहा हूँ, जिसमें फिर से मैं 25 क्वेश्चन डिस्कस करूँगा। तो वो लोग जो नहीं अभी तक देख पाए हैं वीडियोज़ या इनको नहीं पता था, तो वो जाकर उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। इसके साथ साथ वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई भी कॉस्ट उसकी नहीं है। बस आपको अनअकैडमी ऐप पर जाकर उस स्पेशल क्लास को इनरोल करना है, इनरोलमेंट करना है, उस पर जाकर आप इनरोलमेंट कर लेंगे तो आप वहाँ पर जाकर उन वीडियोस को देख पाएंगे एट टाइम। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को और बढ़ते हैं हम लोग अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, जैसा कि आपको पता है, मैंने आपको बता ही दिया है कि MODEL PAPER 23 हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं आज के सबसे पहले क्वेश्चन। देखिए, जो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा लिखा हुआ है कि equation of a circle with centre 4, 3 touching the circle x square plus y square is equal to 1 is. आपको एक इक्वेशन बतानी है सर्कल की जिसके जो सेंटर है वो 4, 3 है और ये एक सर्कल जो है वो एक दूसरे circle x square plus y square is equal to 1 को टच करता है।
ठीक है, तो सबसे पहले तो हम एक सर्कल बना लेते हैं। ठीक है, इसके सेंटर हमको 4, 3 दिए गए हैं, तो हम इसके सेंटर को 4, 3 बना देते हैं। इसके बाद हमसे बोला गया है कि ये जो सर्कल है किसी दूसरे सर्कल को इस तरीके से टच कर रहा है। ठीक है, अब सर्कल को टच कर रहा है तो इस सर्कल से हम लोग अगर इसके सेंटर निकालना चाहें तो इसको हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं x minus 0 का whole square plus y minus 0 का होल स्क्वायर, ठीक है, is equal to 1। तो इसका मतलब ये हुआ इसके जो सेंटर है वो 0 0 है, और अगर इसकी रेडियस की बात की जाए तो ये रेडियस आपकी 1 हो जाएगी। ओके, अगर ये सर्कल एक दूसरे को टच कर रहे हैं तो इनके सेंटर के बीच की डिस्टेंस इनकी त्रिज्याओं के योग के बराबर होगी। तो अगर यहाँ पे देखें तो इनके सेंटर के बीच की डिस्टेंस 4 का स्क्वायर और 4 माइनस 0 का स्क्वायर 16 और 3 माइनस 0 का स्क्वायर 9, तो 16 प्लस 9 5, यानी कि डिस्टेंस ओवरऑल अगर हम यहाँ तक की बात करें, यहाँ हमने जो डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला लगाया हुआ है अंडर रूट के अंदर x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर, तो ये 5 आ जाएगी। मतलब इस सर्कल की रेडियस अगर 5 है तो इसकी कितनी होगी रेडियस 4। तो अब देखिए सेंटर 4, 3 है और रेडियस आपकी 4 है। आप इक्वेशन बनाएंगे तो ये बनेगी x minus 4 का whole square plus y minus 3 का whole square is equal to 4 का स्क्वायर 16। ठीक है, अब जैसे इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो कितना आ जाएगा x square plus 16 minus का 8x plus y square plus 9 minus का 6y और ये माइनस 16 इधर आ जाएगा। अब देखिए ये देखिए 16 9 25, 25 में ये 16 माइनस हो जाएगा आपका, तो x square plus y square minus का 8x minus का 6y और ये 16 9 25 में जब ये 16 माइनस होगा तो 25 माइनस 16 यानी कि प्लस का 9 आपका बच जाएगा। क्लियर है, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। और ये आप अगर देखें तो ऑप्शन नंबर डी में आपको ये गिवन मिल रहा है। ओके, तो पहले क्वेश्चन का आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर हमारा डी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर बन जाएगा। सभी को क्लियर हो गया होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड जो कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से लिया हुआ है। लिखा हुआ है साइन, फिर कॉट इनवर्स, फिर tan cos inverse x is equal to. अब देखिए एक जनरली तो हम ये कर सकते हैं कि पहले ये जो कॉस आपका दिख रहा है इस कॉस को हम टेन में कन्वर्ट करके कैंसिल करें, फिर टेन को कॉट में कन्वर्ट करें, फिर कॉट को साइन में कन्वर्ट करें। या फिर हम क्या करते हैं यहाँ पे एक्स की ऐसी वैल्यूज ले लेते हैं जो कॉस में किसी ना किसी की वैल्यू होती है। ठीक है, तो हम देखिए यहाँ पे एक ऐसी वैल्यू लेंगे जिससे हमें ऑप्शन में कंफ्यूज ना हो, क्योंकि अगर हम एक्स की वैल्यू 1 लेंगे तो ये भी 1 मिलेगा और ये भी 1 मिलेगा, तो हम इन ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाएंगे। ओके, और यहाँ 1 रखेंगे तो 0 मिलेगा, चलो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इन दोनों में प्रॉब्लम हो जाएगी, कंफ्यूज हो जाएंगे हम। तो हम क्या कर लेते हैं, एक्स की वैल्यू यहाँ पे रख लेते हैं 1/2, और वैल्यू हम वैसी रखेंगे यहाँ पे जो कॉस में किसी ना किसी की वैल्यू होती हो एक्चुअल में। ठीक है, तो कॉस में हम जैसे यहाँ पे एक्स की जगह 1/2 रखते हैं तो कॉस में 1/2 वैल्यू होती है आपकी 60 की। ओके, तो cos 60 की वैल्यू 1/2 होती है, तो यहाँ पे इस cos inverse x की जगह हम यहाँ पे 60 लिख देंगे तो tan 60 की वैल्यू √3 हो जाएगी, और जैसे ही √3 रखेंगे तो यहाँ पे tan cot inverse √3 हो जाएगा, और cot में √3 जो वैल्यू होती है वो 30 डिग्री की होती है। तो ओवरऑल ये बन गया sin 30, और sin 30 की वैल्यू 1/2। अब इसका मतलब क्या हुआ, अब sin 30 की वैल्यू 1/2 का मतलब है कि हम जो x लेकर चले थे वही हमारा आंसर बन रहा है, क्योंकि हमारा जो एक्चुअल में हमने जो क्वेश्चन सॉल्व किया उसको हमें आंसर मिला 1/2। अब हमें x की वैल्यू 1/2 ऑप्शन में रखनी है और हमें चेक करना है कि किस में हमको 1/2 मिलेगा। तो आप देखेंगे कि आपको 1/2 केवल ऑप्शन नंबर ए में मिलेगा, क्योंकि x की जगह 1/2 रखना है, तो पहले से एक ए से आपको 1/2 मिलेगा, अगर आप बी में रखते हैं तो आपको √3/2 मिलेगा, और सी में रखते हैं तो आपको 2 मिलेगा। तो आपको चाहिए था 1/2, तो आंसर आप कौन सा टिक करेंगे, ऑप्शन नंबर ए। ओके, तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर बन जाएगा। सभी को क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिए ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। आपने एक्चुअल में क्वेश्चन देखा होगा तो अक्सर बच्चों ने सीधे आंसर 4 लगा दिया होगा, लेकिन एक्चुअल में ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। क्यों? क्योंकि 1 + i upon 1 minus आई की जो होल पावर n लिखी है, इक्वल टू में जो -1 लिखा है, आपने जो क्वेश्चन सॉल्व किए हैं और जो एग्जाम्स में अभी तक क्वेश्चन पूछा गया है उसमें इक्वल में 1 लिखा होता था, लेकिन ये क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज है क्योंकि यहाँ पे इक्वल में 1 ना लिखकर -1 लिखा है। तो अगर इस तरह का क्वेश्चन आपके सामने आता है और फिर आपसे पूछता है the smallest positive integer n for which,
ठीक है, तो आपको बताना है कि यहाँ पे n की
मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो देखिए सबसे पहली चीज़ तो आपको एक चीज़ ये गांठ बांध लेनी है जिससे कि आपको कभी भी प्रॉब्लम आपको क्रिएट ना हो कि कभी भी 1 + i upon 1 minus आई कहीं लिखा मिल जाए तो सीधे आपको इसको प्लस आई लिखना है। ओके, दूसरी कंडीशन ये है कि 1 minus i upon 1 plus i लिखा मिलता है कहीं पे तो आप इसको लिखेंगे तुरंत माइनस आई। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे देखें तो ये लिखा है 1 plus i upon 1 minus i, इसको हम तुरंत क्या लिख देंगे आई। ओके, आई की पावर n हो जाएगा और आई की power n is equal to -1। अब हमें यहाँ पे n का वो छोटा से छोटा मान रखना है जिससे कि इसकी वैल्यू 1 आए, सॉरी -1 आए। तो हम 1 रखेंगे तो i मिलेगा, 2 रखेंगे तो i into आई मिलेगा और i की वैल्यू, i square की वैल्यू -1 होती है। तो सबसे छोटी जो n की वैल्यू होगी वो बेटा सभी लोगों ने आंसर निकाल लिया होगा, कितनी होगी, 2। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर बन जाएगा। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ था। चलिए हम लोग आगे तरफ बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ, सॉरी क्वेश्चन नंबर थर्ड था, हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ और क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा ये परमुटेशन से लिया गया है। लिखा है the number of numbers less than 1000 that can be formed out of the digits 0, 1, 2, 4 and 5। मतलब आपके सामने 5 डिजिट दिए गए हैं, 0, 1, 2, 4 and 5। No digit being repeated, कोई भी डिजिट को हमें रिपीट नहीं करना है और जो नंबर बनाना है वो 1000 से छोटा होना चाहिए। तो 1000 से जो छोटे नंबर होंगे वो कितने कितने डिजिट के हो सकते हैं। एक डिजिट का भी नंबर 1000 से छोटा होगा, दो डिजिट का नंबर भी 1000 से छोटा होगा और तीन डिजिट का भी जो नंबर होगा वो 4 से 1000 से छोटा होगा। ओके, तो हमें यहाँ पे 1 डिजिट का नंबर पहले बनाना है, फिर 2 डिजिट के नंबर बनाने हैं और फिर 3 डिजिट के नंबर बनाने हैं। तो आपको देखिए आपके पास ओवरऑल 0 1 2 4 5, ओवरऑल अगर आप यहाँ पे देखें तो आपके पास यहाँ पे कितने डिजिट्स हैं, आपके पास यहाँ पे डिजिट्स हैं 5। ओके, तो आप अगर हम बात करें तो इससे कितने नंबर्स बना सकते हैं, कितने नंबर्स बना सकते हैं। इससे जो नंबर्स बनेंगे वो आपके केवल 4 नंबर बनेंगे। कितने नंबर बनेंगे? 4 नंबर। एक बनेगा 1 डिजिट के। 0 को हम लोग नंबर्स में काउंट नहीं करते हैं, इस चीज़ को याद रखना है। 0 जो होता है वो हमारा एक डिजिट होता है। ओके, तो हम और डिजिट्स का यूज करके नंबर्स बनाते हैं, क्लियर है ना। तो आपको याद ये रखना है कि जो हमारा ये जो फर्स्ट डिजिट के नंबर्स होंगे, जो 1 डिजिट के नंबर होंगे, जो 0 1 2 4 से बन सकते, 0 1 2 4 5 से बनेंगे, वो आपके 5 होंगे। पहला होगा 1, सॉरी फिर 2 और फिर 4 और फिर 5, यानी कि केवल 4 नंबर होंगे। ओके, तो ये हमारा 4 हो गया 1 डिजिट के नंबर। अब हम लोग 2 डिजिट्स के नंबर बनाते हैं। 2 डिजिट्स के नंबर देखिए कैसे बनाएंगे। हम 2 बॉक्सेस बना लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। और पहले बॉक्स में, क्योंकि हमें 2 डिजिट का नंबर बनाना है, तो पहले बॉक्स में हम 0 को फिल नहीं कर सकते, क्योंकि 0 को फिल कर देंगे तो जो नंबर बनेगा वो 1 डिजिट का होगा। ओके, तो हम लोग 0 को यहाँ पे फिल नहीं कर सकते हैं। आपके पास नंबर बचे 1 2 4 और ये 5, यानी कि यहाँ पे आपको भरने की पॉसिबिलिटी 4 है। ओके, अब इसमें कोई भी एक नंबर आप भरा होगा, आप जाहिर सी बात है, मैंने मान लिया यहाँ पे पहले डिजिट पे हमने 5 भर दिया है, तो आपके पास फिर से 4 डिजिट भरना है, क्योंकि अब 0 यहाँ पे इंक्लूड हो जाएगा। तो यहाँ भरने के तरीके फिर से 4 होंगे, तो 4 × 4 16, यानी कि आपके 2 डिजिट्स के नंबर कितने हो गए, 16। क्लियर है। अब आपको यहाँ पे बनाने हैं 3 डिजिट्स के नंबर, तो हम 3 बॉक्सेस बना लेते हैं और 3 डिजिट का नंबर बनाते हैं। ओके, तो देखिए जब हम 3 डिजिट का नंबर यहाँ पे बनाएंगे तो पहला डिजिट फिर से 0 नहीं हो सकता है, पहला डिजिट हमारा फिर से 0 नहीं हो सकता है। अब आपके पास अगर यहाँ 0 फुल नहीं करेंगे तो आपके पास फिर से 4 कंडीशंस होंगी और फिर नेक्स्ट में फिर से 4 हो जाएंगी, और फिर नेक्स्ट में जो आपकी होंगे वो देखिए क्या होंगे। नेक्स्ट में यहाँ पे जो रेट्स यूज होंगी वो आपके हो जाएंगे यहाँ पे 3। ओके, क्योंकि 4 के बाद 3 बचेगा आपका, तो 4 × 4 16 और 16 × 3 48, तो ये 48 बच रहा है। अब इनको ऐड कर लिए तो 48 + 16 64, 16 64 + 4 68। तो ओवरऑल हम बात करें तो इसका आंसर 68 होगा। ध्यान रखिएगा, इसका गलती से भी आंसर अगर 69 आपने टिक कर दिया, अगर 0 को आपने एक नंबर काउंट कर लिया तो आंसर आपका रॉन्ग हो जाएगा। ओके, और ऑप्शन में गिवन भी है, क्लियर है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग 69 ना लिखकर 68 लिखेंगे, क्योंकि 0 जो है वो एक नंबर ना होकर एक डिजिट है। ठीक है, डिजिट का यूज करके हम लोग नंबर बनाएंगे। ठीक है, ओके ओके, चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हमारा क्वेश्चन और log 7, log 7, इसके बाद रूट के अंदर 7, फिर रूट के अंदर 7, फिर रूट के अंदर 7, इस तरीके से सीरीज एक बनी हुई है। 3 बार रूट लगा हुआ है और उसके बाद 7 लिखा है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, बताइए क्या आंसर होगा इसका। देखिए अच्छा क्वेश्चन है, NDA में पूछा गया है, हो सकता है आने वाले एग्जाम्स में आपके सामने ये क्वेश्चन रख दिया जाए। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, कैसे सॉल्व करना है, चलिए देखते हैं। सबसे पहली चीज़ तो इसको एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कभी भी अगर रूट के अंदर आपको इस तरीके से दे दिया जाए √2 और √2, आपको इसको सॉल्व करना हो तो आप क्या करोगे, आप जाहिर सी बात है कंफ्यूज हो जाओगे तुरंत, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे आप लोग देखिए, बिल्कुल बहुत आसान तरीका मैं बता रहा हूँ इसको करने के लिए। सबसे पहली चीज़ जो भी अंदर लिखा हुआ है उसको लिख लीजिए, यानी कि अंदर क्या लिखा है 2। इसके बाद एक रूट को आप 2 मानिए, एक रूट को आप क्या मानेंगे 2, और इस 2 का मल्टीप्लाई इस 2 से करिए, क्योंकि ये 2, ये रूट का मतलब 2 और ये दूसरा रूट का मतलब 2, तो 2 2 4 हो गया। तो ये 4 को आप नीचे लिख दीजिए और इस 4 में से एक कम करके ऊपर लिख दीजिए, तो 2 की पावर 3/4 हो गया इसका मतलब। जैसे यहीं पे हम लिख देते हैं आपको 5, फिर से लिख दिया 5 और फिर से 5 लिख दिया। अब इसकी वैल्यू बतानी है, इसकी वैल्यू बहुत आसान है, तो 5 लिखेंगे और ये 2 दूनी 4 हुआ और 4 दूनी 8 होगा, क्योंकि 3 रूट होगा इस बार। तो अब यहाँ पे 8 लिखेंगे और ऊपर एक कम 7। क्लियर है, सभी समझ पा रहे होंगे। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया 6, फिर लिख दिया √6, फिर लिख दिया √6 और फिर से लिख दिया √6। फिर से वही कंडीशन, आप क्या करेंगे 6 लिखेंगे और ये 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 2 जा 16, तो आप यहाँ पे 16 लिखेंगे, 16 में से एक कम 15। क्लियर है। तो अब देखिए यहाँ से हम इतने को ऐसे ही सॉल्व करने वाले हैं, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, तो हम इस पूरे को क्या लिखेंगे, हम इसको लिखेंगे 7 की पावर 8, यहाँ पे नीचे आएगा तो ऊपर 7 आ जाएगा, ओके। और यहाँ पे लॉग जो बेस में 7 है ये बना रहेगा, और आगे देखिए एक लॉग और लिखा है बेस में 7, ये भी बना रहेगा। अब आपने एक प्रॉपर्टी पढ़ी होगी कि अगर यहाँ पे ये दोनों हमें देखिए कभी अगर हमें इससे कह दिया जाए आपसे कि यहाँ पे 4 लिखा है और यहाँ पे 16 लिखा है, इसकी वैल्यू बतानी है, तो अब इसको क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे 2 की पावर 4 और इसको क्या लिखेंगे 2 की पावर 2, यानी कि दोनों के बेस सेम करने होते हैं। बेस सेम कर लीजिए, जो पावर को डिवाइड कर लीजिए, ओके, तो आपको 2 मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए तो इनके बेस ऑलरेडी सेम है, यहाँ भी 7 है बेस और यहाँ पे भी 7 है, इनकी पावर को डिवाइड करें तो ऊपर से 7/8 मिलेगा, नीचे से 1 मिलेगा। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी बन जाएगी 7/8 अपॉन 1, यानी कि 7/8। क्लियर है। तो हम इसको लिखेंगे लॉग बेस में 7 और 7/8। अब हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे लॉग m/n का, तो यहाँ पे देखिए कितना आ जाएगा लॉग 7 बेस में और ये 7 माइनस लॉग बेस में 7 और ये 8, ओके। लॉग 7 7 है, सेम सेम है तो वैल्यू 1 हो जाएगी, और ये 8 को हम 2 की पावर 3 लिख सकते हैं, 3 आगे आ जाएगा, तो 3 लॉग बेस में 7 और ये 2। अब चेक कर लीजिए आपको किस ऑप्शन में ये मिल रहा है, तो आप पाएंगे कि ऑप्शन नंबर सी में हमको हूबहू यही को दिया हुआ है, ओके। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर आपका सी बनेगा, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इससे पहले देख लेते हैं हमारे कितने क्वेश्चन बाकी हैं। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 7 है, देख सकते हैं आप, ठीक है। इसके बाद 8, फिर 9, फिर 10 और 11, यहाँ पे 10 क्वेश्चन लेकर आए। ये क्वेश्चन नंबर 6 है, पहले क्वेश्चन में हम लोगों ने स्लाइड देखी थी। क्लियर है।
सभी को। चलिए ये क्वेश्चन देखिए लिखा हुआ है, let f x is equal to root के अंदर under root 18 minus x square, then the value of limit x tends to 3 f x minus f3 upon x minus 3। कैसे करना है इसको, चलिए देखते हैं। फिर से वही कंडीशन, हमें क्या करना है, इस एफ एक्स को पहले से हम यहाँ पे जैसे ही रखेंगे इसकी वैल्यू, तो यहाँ पे f3 हो जाएगा, माइनस f3 0 और नीचे अपॉन 3 माइनस 3, तो 0 बाई 0 बन रहा है और 0 बाई 0 बनता है तो हमारे पास एक ही तरीका होता है, क्या हम एल हॉस्पिटल रूल लगाते हैं। एल हॉस्पिटल रूल का मतलब होता है जिसके रिस्पेक्ट में आपको लिमिट दी गई है डिफ्रेंशिएट कर दीजिए अंश और हर दोनों को। तो जैसे ही आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको देखिए क्या मिलेगा, limit x tends to 3, okay, ऊपर हो जाएगा एफ डैश एक्स, यहाँ पे f3 constant है 0 हो जाएगा, नीचे x का 1 हो जाएगा और 3 फिर से कांस्टेंट है 0 हो जाएगा। तो हमें एफ डैश एक्स निकालना पड़ेगा यहाँ से। देखिए एफ डैश एक्स कैसे निकालेंगे, तो 1 अपॉन अंडर रूट के अंदर 18 माइनस एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, ये हमें इसका डिफ्रेंशिएट करना है इस तरीके से। देखिए ये लिखा हुआ है 1 अपॉन रूट के अंदर 18 माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, चलिए देखते हैं। ये लिखा हुआ अभी तो इसको हम लोग एफ एक्स ही कंसिडर करते हैं, एफ डैश एक्स नहीं निकाल रहे हैं, 18 माइनस एक्स स्क्वायर है, ठीक है। तो हम लोग क्या कर लेते हैं, इसको ऊपर ले जाते हैं तो ये हो जाएगा 18 माइनस एक्स स्क्वायर की होल पावर माइनस का 1/2, ठीक है। डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस 1/2 आगे आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा 18 माइनस एक्स स्क्वायर और होल पावर में फिर से माइनस 1 होगा तो ये माइनस का 3/2 बन जाएगा। फिर 18 माइनस एक्स स्क्वायर का करेंगे तो माइनस का 2x आपको मिल जाएगा। क्लियर है। अब इसमें आपको लिमिट रखनी है क्योंकि जैसे ही आप इसको यहाँ पे पुट करेंगे आपको x is equal to 3 यहाँ पे रखना पड़ेगा। जैसे ही आप यहाँ पे 3 रखेंगे तो देखिए आपको क्या मिलेगा, माइनस का 1/2 18 माइनस 3 का स्क्वायर 9 और इसकी पावर माइनस का 3/2 इंटू में ये माइनस का 2 इंटू 3 यानी कि माइनस का 6, माइनस माइनस ये आपका प्लस हो जाएगा। ओके, सभी को क्लियर समझ में आ रहा है ना कि ये माइनस माइनस हमारा प्लस हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा ये 3। ओके, ये 3 आगे आ जाएगा आपका और 18 माइनस 9 9 हो जाएगा और 9 की पावर होगा माइनस का 3/2। 9 को 3 का स्क्वायर लिख सकते हैं, स्क्वायर स्क्वायर कट जाएगा तो 3 और अपॉन ऊपर आ जाएगा 2 की पावर। ओके, जैसे ही आप कैंसिल करेंगे तो 3 का स्क्वायर होगा तो ये आ जाएगा 3 की पावर माइनस 3। ओके, तो हम देखेंगे तो ये आ जाएगा 3 अपॉन 3 अपॉन 27 और इसको हम लोग लिखेंगे कितना, 1/9। तो आप देख रहे हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर डी बन रहा है, 1/9। अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस मैंने अभी तक नहीं लिए, थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन था लेकिन क्वेश्चन अच्छा था, आपके एग्जाम्स में आ सकता है। एग्जाम्स में नहीं आ रहा तो हम लोगों ने कुछ ना कुछ इस क्वेश्चन से ज़रूर सीखा है, क्योंकि हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे मिलें जो आपको लगता हो एग्जाम्स में नहीं आएंगे, लेकिन कुछ ना कुछ उससे सीखने को ज़रूर मिलता है, ठीक है। और ये हम लोग और कहीं यूज करेंगे तो ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन अगर एग्जाम्स में आते हैं तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। चलिए बिना देरी के हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
ये रहा हमारा क्वेश्चन, लिखा हुआ है what is the equation of the line midway between the line 3x minus 4y plus 12 is equal to 0 and 3x minus 4y equal to 6। अब देखिए इसका मतलब क्या है। देखिए आपके पास एक लाइन पहले दी गई है इक्वेशन 3x minus का 4y plus 12 is equal to 0। Okay, second line आपको दी गई है 3x minus का 4y minus 6 is equal to 0। इनके बिल्कुल बीच से एक लाइन जा रही है, उसका आपको इक्वेशन बताना है। तो दो तरीके हैं करने के। पहले क्या, पहला ये तरीका है कि इनके बीच की डिस्टेंस निकाल लीजिए, उसको आधी कर दीजिए, और जो लाइन होगी वो इनके पैरेलल होगी, जो लाइन होगी इनके पैरेलल होगी, फिर उसे परपेंडिकुलर डाल के लंब की इक्वेशन निकाल के तब कर सकते हैं। या फिर उससे आसान तरीका क्या होगा कि दोनों इक्वेशन को जोड़ के आधा कर दीजिए, क्योंकि आपको इक्वेशन जो है वो बिल्कुल बीच से निकालनी है। ठीक है, तो आप क्या करिए, दोनों इक्वेशन को जोड़ लीजिए। तो देखिए जैसे ही आप जोड़ेंगे यहाँ पे आ जाएगा 6x minus का 8y और प्लस का 6 इक्वल टू 0। दो से भाग दे दीजिए तो 3x minus का 4y plus का 3 is equal to 0 आपका आंसर हो जाएगा। कहाँ दिया गया है चलिए देख लेते हैं, ऑप्शन नंबर डी। अब अगर आप देखना चाहते हैं कि ये इक्वेशन मिड से है या नहीं, तो आप इस इक्वेशन को यहाँ पे लिखिए बीच में, ठीक है, इस इक्वेशन को ये मानिए, जो लिखी हुई इक्वेशन है इसको ये लेट कर लीजिए। अब आप दोनों से इससे परपेंडिकुलर लाइन निकाल लीजिए, एक बार इससे निकाल लीजिए और एक बार इससे निकाल लीजिए, देखिएगा दोनों से डिस्टेंस जो है वो इक्वल आएगी, दोनों से डिस्टेंस इक्वल आ रही है। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो इक्वेशन है वो इन दोनों के बीच से पास हो रही है, बिल्कुल मिड से पास हो रही है। क्लियर है? तो यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपके सामने, लिखा हुआ what is 0 से 1 इंटीग्रेशन पूछा गया है, 0 से 1 लिमिट दी गई है, e की power tan inverse x dx upon 1 plus x square equal to पूछा गया है, इसकी वैल्यू क्या होगी। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, एग्जाम से पूछा गया है ये tan inverse x को अगर हम लेट करें तो इसका डिफरेंशिएट मिलना चाहिए। तो tan inverse x का डिफरेंशिएट होता है 1 अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये ऑलरेडी हमें यहाँ पे दिया गया है, तो हम इसको x मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, क्योंकि जिसका डिफरेंशिएट मिल जाता है उसको x मान लिया जाता है। तो ये क्वेश्चन बन गया e की पावर x, और e की पावर x का इंटीग्रेशन e की पावर x ही होता है, लेकिन x की जगह एक्चुअल में लिखा क्या है tan inverse x। इस पर केवल हमें लिमिट लगानी है 0 से 1। जैसे ही आप 1 लिमिट रखेंगे तो ये हो जाएगा e की पावर tan inverse 1 minus e की power tan inverse 0। Tan inverse 1 की वैल्यू पाई बाई 4 होती है, तो e की पावर पाई बाई 4 हो जाएगा, और e की पावर tan inverse 0 का मान 0 होगा तो e की पावर 0 की वैल्यू 1 हो जाएगी। इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा e की power e pi by 4 e की power pi by 4 minus 1। Option number A आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, सभी को क्लियर है ये क्वेश्चन? सभी को क्लियर होगा। ओके, चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, लिखा हुआ है यदि PQR एक गुणोत्तर श्रेणी में है, ठीक है, if P and PQR are in GP and ABC are in also GP, then AP BQ CR किस सीरीज में होंगे।
समझ में आ रही होगी बात। PQR आपके GP में दिए गए हैं, ABC भी GP में दिए गए हैं। अगर हम इन तीनों का मल्टीप्लाई आपस में कर दे रहे हैं, AP, BQ और CR, तो आपको जो सीरीज यहाँ से मिलने वाली है वो कौन सी सीरीज होगी? AP होगी, GP होगी, HP होगी, या इनमें से कोई नहीं होगी। कैसे करेंगे आप? देखिए सबसे पहली चीज़ तो जो PQR आपको गुणोत्तर श्रेणी में बोल रहा है, यहाँ पे आपका करिए PQR एक ऐसी वैल्यूज लेट कर लीजिए जो गुणोत्तर श्रेणी में हो। तो चलिए PQR हम लोग लेट कर लेते हैं। यहाँ पे PQR, P हमने मान लिया 1, Q मान लिया हमने 2 और R मान लिया 4। देखिए आपको GP में ही दिए गए हैं। इसके बाद हम यहाँ पे ABC को इसी तरीके से लेट कर लेते हैं। ABC अगर हम लेट करें तो ABC क्या लेट करेंगे? A को हम लोग मान लेते हैं 3, B को मान लेते हैं 6 और C को मान लेते हैं यहाँ पे 12। आप देखिए यहाँ पे यहाँ डिवाइड करेंगे तो भी 2 आएगा, यहाँ डिवाइड करेंगे तो भी 2 आएगा। तो आप देखिए दोनों ही टर्म्स आपके जीपी में हैं। अगर इनका मल्टीप्लाई करा देते हैं, यानी कि PA और आपका QB जिसको कह रहे हैं और दूसरे को कह रहे हैं हम RC, इनका मल्टीप्लाई करा देते हैं। देखिए PA का मतलब 3 हो गया और QB का मतलब हो गया यहाँ पे 12 और RC का मतलब हो गया 48। अब देखिए, आप देखिए क्या ये AP में बन रहे हैं? आप देखिए AP में बनेंगे क्या? बीच वाले का डबल दोनों के योग के बराबर होगा? नहीं, ठीक है। तो ये समांतर श्रेणी नहीं हो सकती। गुणोत्तर श्रेणी के लिए हमें पता है कि बीच वाले का स्क्वायर अन्य दोनों के मल्टीप्लाई के इक्वल होना चाहिए। तो अगर आप बीच वाले का स्क्वायर करें या आप देखें तो यहाँ पे डिवाइड करने पर आपको कितना मिल रहा है? 4, और यहाँ पे डिवाइड करने पर भी 4 मिल रहा है। मतलब ये टर्म्स आपके किसमें हैं? जीपी में। ओके, तो इसका आंसर जीपी ही होगा। मतलब दो टर्म्स आपको, अगर तीन टर्म्स जीपी में दिए गए हैं, फिर अगली सीरीज के तीन टर्म्स जीपी में दिए गए हैं, तीनों को मल्टीप्लाई करा देते हैं तो जो सीरीज बनेगी वो भी आपकी किस में होगी? जीपी में। ओके, तो इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, फैक्टर से लिया गया है। लिखा हुआ है if mod of vector A is equal to 2 and mod of vector B is equal to 3, then mod of A cross B का whole square plus A dot B का whole square is equal to. तो देखिए आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, मैंने बताया भी है कई बार अपने वीडियोस में कि mod of A cross B का whole square plus A dot B का स्क्वायर, ठीक है, प्लस ए डॉट बी का स्क्वायर, मॉड लगाना चाहे लगा सकते हैं, ना लगाना चाहे कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, is equal to होता है मॉड ऑफ ए का स्क्वायर और मॉड ऑफ बी का स्क्वायर। तो देखिए ये तो हमें पूरा दिया गया है यहाँ पे, देखिए क्वेश्चन में ही गिवन है, तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल होती है? मॉड ऑफ ए स्क्वायर के और मॉड ऑफ बी स्क्वायर के। तो मॉड ऑफ ए की वैल्यू आपको 2 दी गई है, 2 का स्क्वायर करिए तो 4 आएगा। मॉड ऑफ बी की वैल्यू 3 दी गई, 3 का स्क्वायर करिए तो 9 आएगा, मल्टीप्लाई करिए तो कितना आ जाएगा? 36। ओके, तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका 36 राइट आंसर बन जाएगा। ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका राइट आंसर है। ओके, तो हम लोगों ने अभी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं यहाँ पे कुछ, और ये हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन था। तो हम लोगों ने आज फिर से 10 क्वेश्चन डिस्कस किए। क्वेश्चन कैसे लगे आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और मैं बता दूं कि हमारे जो अनअकैडमी पर क्लास है वो हमारी लाइव क्लास होगी, डेली होगी, तो आप जाकर इनरोलमेंट डेली के डेली कर सकते हैं। मैं डेली डेली आपको बताता रहूँगा अपने वीडियोज़ में। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।